नमस्कार, स्वागत है आपका kisan bulletin में और मैं हूं आपके साथ शुभ शुक्ला। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में दिल्ली के अट्ठावनवें दीक्षांत समारोह का आयोजन हो चुका है, जहां आज भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू इस आयोजन के मुख्य अतिथि रहे। वहीं इसके अलावा इस समारोह में केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर व कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी भी मौजूद रहे। इसके बाद कृषि छात्रों को उनकी डिग्री और मेडल देकर सम्मानित किया गया। गौरतलब है कि उन्नीस सौ अट्ठावन में मानक विश्वविद्यालय का दर्जा प्राप्त होने के बाद से अब तक ये अनुसंधान संस्थान दस हजार से ज़्यादा छात्रों को कृषि की डिग्री दे चुका है। वहीं इसके आयोजन के दौरान उत्कृष्ट वैज्ञानिकों को भी पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। जाहिर है कि स्थापना के बाद से ही ये संस्थान कृषि क्षेत्र में अपनी अहम भूमिका दर्ज कराता आया है, जहां इस संस्थान में अब तक कई किस्म की गेहूं और धान की प्रजातियां विकसित की जा चुकी हैं। वहीं इस समारोह के दौरान चौंतीस नए संकर किस्मों को भी जारी किया गया, जिसमें नौ गेहूं, चार मक्के और दो मटर की भी किस्में शामिल हैं। इसके अलावा कृषि को बेहतर बनाने के योगदान में भी इस समारोह के दौरान चर्चा की गई। आलू, प्याज और बढ़ती महंगाई जहां आम इंसान की जेब का हाल पिछले काफ़ी समय से बिगाड़ रही है, वहीं दूसरी तरफ एक बार फिर महंगाई की मार के साथ किसानों के घर की भी हालत खराब होने वाली है, जिसकी मुख्य वजह सब्सिडी वाले गैस एल पी जी के दामों में लगभग डेढ़ सौ रुपये का इजाफा होना है। आपको बता दें कि एक साथ डेढ़ सौ रुपये के इजाफे से इस समय पिछले पाँच साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, जिसके चलते इस समय एल पी जी के बढ़े दामों की वजह से आम महिलाओं के साथ साथ ग्रामीण महिलाएं भी प्रदर्शन करने पर उतर आई हैं। वहीं प्रदर्शन का अनोखा नज़ारा उत्तर प्रदेश के वाराणसी में देखने को मिला, जहां कुछ महिलाओं ने अपना एल पी जी सिलेंडर ही कूड़ेदान में फेंक दिया। इसके साथ उन्होंने कहा कि जहां सरकार एल पी जी को बढ़ावा दे रही है, वहीं इसके दाम आसमान छू रहे हैं। इस वजह से हमारी ये हालत नहीं है कि हम इतने महंगे सिलेंडर पर रोटियां पका सकें, हम चूल्हे पर ही बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। यही वजह है कि हमने अपना सिलेंडर कूड़े में डाल दिया। गौरतलब है कि पहले प्याज, आलू और घर की महंगाई, वहीं खेती में आए दिन नुकसान से परेशान किसानों और आम परिवार वालों के लिए एक साथ बिना सब्सिडी के एल पी जी सिलेंडर में डेढ़ सौ की बढ़ोतरी चिंता का विषय है। यही वजह है कि महिलाएं इसका विरोध कर रही हैं। हालांकि केंद्र सरकार के माने तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बढ़ी कीमतों की वजह से ऐसा हुआ है। बिहार के पटना के गांधी मैदान में आयोजित हो रहे एग्रो बिहार राष्ट्रीय कृषि यंत्र प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए रोहतास जिले के चार सौ किसानों को भेजा जाएगा। वहीं आत्मा के परियोजना निदेशक डॉक्टर विजय कुमार द्विवेदी की माने तो उन्होंने कहा कि चौदह तारीख से लेकर सत्रह तक चलने वाले इस मेले में किसानों को प्रदर्शनी में भेजने के लिए हर दो प्रखंड पर एक बस की व्यवस्था की गई है, जिसमें हर प्रखंड से बीस बीस किसानों को किसान राष्ट्रीय स्तर मेले की प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए भेजा जा रहा है, जिसमें किसानों को वहां ले जाने से लेकर वहां से वापस लाने तक की सारी जिम्मेदारियां इक्कीस पदाधिकारियों को दी गई हैं, जिसमें विभाग के ए टी एम व बी टी एम शामिल हैं। गौरतलब है कि इस मेले में देश के प्रमुख कृषि यंत्र निर्माताओं के आधुनिक यंत्र और स्वीकृत पत्र प्राप्त किसानों को कृषि यंत्र खरीदने पर सरकारी अनुदान दिया जाना है। इसके अलावा तीन दिन तक चलने वाले इस मेले में सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होना है। ऐसे में ये कृषि मेला किसानों के लिए बेहतर परिणाम साबित कर सकता है।
तो दोस्तों, आज के kisan bulletin में फिलहाल के लिए बस इतना ही। इसी तरह बने रहें आप हमारे साथ। नमस्कार।
अगर आप चाहते हैं कि Green tv इसी तरह से किसानों को सशक्त करने के लिए कार्य करता रहे तो आप भी इसमें अपना सहयोग दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पर जाकर दिए गए लिंक पर क्लिक करें, पेटीएम करें, N E F T और Credit Card के जरिए भी आप हमें सहयोग दे सकते हैं। अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर एफ बी पर देख रहे हैं तो इसे लाइक करें और शेयर करें।